Hello guys, welcome to Tech Pro Max. तो आज startapp के app ads dot T X T video में मैं आपके साथ हाजिर हूं। तो हम बात करते हैं app ads dot T X T के बारे में। तो बहुत से लोगों को प्रॉब्लम्स आ रहे थे कि वो app ads dot T X T file को कहाँ पे रखें और इसको किस तरह उन लोगों ने अपने सर्वर पे या फ्री सर्वर पे अपलोड करना है और इस फाइल का क्या करना है। तो आज मैं आप लोगों को डिटेल के साथ बताऊंगा। तो सबसे पहले अगर आप लोगों ने टेक प्रो मैक्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप इस वीडियो को लाइक कर लें, इस वीडियो को शेयर कर लें और अगर आप, अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों ने अपने startapp अकाउंट में जाना है। अभी आप लोग startapp अकाउंट में आ गए हैं तो यहाँ पे आप लोगों को एनालिटिक्स नज़र आएंगे, तो लेकिन आप लोगों ने जाना है app ads dot T X T में। यहाँ पे आप लोगों ने जाके जो आप लोगों को ये नज़र आ रहा है तो आप लोगों ने क्या करना है इसका कि आप लोगों ने इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ ये जो बटन आप लोगों को नज़र आ रहा है, यहाँ इस बटन पे क्लिक करके आप लोग इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से आप लोग इस फाइल को डाउनलोड कर लें और, और डाउनलोड किया हुआ फाइल आप लोगों ने सर्वर पे अपलोड करना है। अब आप लोगों के पास दो तरीके हैं कि या तो आप लोग फ्री सर्वर पे अपलोड कर लें और या आप लोग अपने कंपनी का कोई सर्वर परचेज कर लें और उस पे अपलोड कर लें। तो मैं आप लोगों को डिटेल के साथ ये भी बताऊंगा कि आप लोगों ने सर्वर किस तरह परचेज़ करना है और उस पे किस तरह अपलोड करना है। अभी मैंने सर्वर परचेज़ किया हुआ है तो मैंने उस पे अपलोड किया हुआ है, वो मैं सिर्फ आप लोगों को दिखा दूंगा। तो आप लोगों ने क्या करना है कि इसको डाउनलोड करके आप लोगों ने अपलोड करना है सर्वर पे। तो यहाँ पे मेरा जो सर्वर है ये आप लोग देख लें कि यहाँ मैंने इसको अपलोड किया हुआ है। ये वाला जो है ये मेरा अपना सर्वर है goposts dot com का, और इस पे मैंने फाइल मैनेजर में जाके यहाँ पे जो रूट हमारा इसका जो मेन रूट फोल्डर है उसमें मैंने ये अपलोड किया हुआ है। तो आप लोगों ने भी रूट फोल्डर जो है वहाँ पे आप लोगों ने अपलोड करना है। तो वहाँ पे आप लोग अपलोड करके फिर आप लोगों ने क्या करना है, जो आप लोगों को इसके बाद जो स्टेप होगा वो ये होगा कि जहाँ पे आप लोगों ने ऐप को पब्लिश किया है, प्ले स्टोर जो प्ले कंसोल है वहाँ पे जाके आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों ने यहाँ पे स्टोर प्रेजेंस में जाके, जो स्टोर प्रेजेंस है यहाँ पे जाके आप लोगों ने स्टोर सेटिंग में अपने वेबसाइट लिंक को अपडेट कर लेना है। तो ये मेरा वेबसाइट का लिंक है जो मैंने अपडेट किया हुआ है, तो आप लोगों ने यहाँ पे अपने वेबसाइट का लिंक जो है वो डालना है। इसके बाद फिर आप लोगों ने तीसरा स्टेप जो है वो ये करना है कि आप लोगों ने यहाँ पे आके जो आप लोगों का startapp अकाउंट है यहाँ पे आके आप लोगों ने एक काम करना है आप लोगों ने अपने अकाउंट में जो माई अकाउंट है इस पे क्लिक करके और यहाँ पे आप लोगों ने जो वेबसाइट है वो सेम वही लिंक जो आप लोगों का वेबसाइट है वो यहाँ पे आप लोगों ने डालना है। तो ये थ्री स्टेप्स जो हैं वो आप लोगों ने करने हैं कि सबसे पहले आप लोगों ने फाइल डाउनलोड कर लेना है, उसके बाद फिर सर्वर पे अपलोड कर लेना है और आप लोगों ने यहाँ पे ये अपडेट कर लेना है वेबसाइट लिंक और आप लोगों ने अपने ऐप में भी वेबसाइट लिंक जो है वो अपडेट कर लेना है। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोग App ads dot T X T file को अपने सर्वर पे किस तरह अपलोड करेंगे। इसके बाद फिर मैं आप लोगों के लिए दो वीडियोस और लाऊंगा जिसमें मैं आप लोगों को एक बताऊंगा कि आप लोग फ्री सर्वर पे किस तरह अपलोड कर सकते हैं और एक और वीडियो जिसमें मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि आप लोग फायरबेस सर्वर पे किस तरह अपलोड कर सकते हैं। तो ये दो वीडियोस मैं आप लोगों को, आप लोगों के लिए नेक्स्ट लाऊंगा। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।